नवस्कार नेपाल समय समाचार मा स्वागच्छ मधिरज बसनेत शुरुगरों प्रमुक समाचार बाट राष्टिय सवा सदस्यमा नी बर्तमान ग्रिया मंत्री राम भादुर थापा पराजित ये मालेको माधप पक्षेको समर्धनमा डाक्टर खेमलाल देपकोटा बीजाई शर्वच्छ अदालत ने गर्यों गयर साम्षाद मंत्रियर को नियुक्ति बदर ग्रिया मंत्री राम भादुर थापा सैथ माववादी चाड़े का साथ मंत्री पद मुक्ता कोरोना महामारी नियंत्रन बाईर गय को भंदै जिम्मेबार बनन सरकारला नेपाली कांग्रेश को आग रह सी सी एमसी खारेजगर्न माववादी केंद्र को माद कोरोना संक्रमीत को उपचार का लागी प्रयोगरी ने रेमडेश सिवीर अउसदी अब नेपाल ने उत्पादन होने अब देखी नेपाली नागरीच पनी चाटर उडान बाट बिदेश जाना पाउने अब समाचार विस्तार मा नी बरतमान ग्रिया मंत्री राम भादुर थापा बादललाई हराउदेई राष्टिय सबा सदस्यमा डाक्टर खिमलाल देपकोटा बिजयी भयकाशन पांच हज्जार अठासी मत भार पायरा स्वतंत्र उमेद्वार देपकोटा निर्बाचित भयका हुन नेकपा एमाले का उमेद्वार थापाले चार हज्जार चौद र नेवकिपाका क्रिश्ण महरजन ले एकसे बत्तिस मत पायकाशन बिजयी देपकोटालाई नेपाली कांगरेस मावबादी केंद्र र एमाले को मादब नेपाल पक्षेले मत दान गरे काशन भने पराजीत बादललाई एमाले को ओली पक्ष र राप्रपाले मत दान गरे का थिये राष्टिय सबा सदस्य का लागी बिहान नौ बजे देखी शुरू भायको मतदान देवसो तीन बजे सक्किये को थियो बने साड़े चार बजे देखी मत गणा शुरू भायको थियो कोरोना संक्रमर बाट पच्छिल्ल 24 घंटा मा थप 1-90 जाना संक्रमित को मरतु भायको था बने 8,003-5 जाना संक्रमित थप ये काशन स्वास्तिय तथा जनसंख्या मंत्रा लेले बिहिबार दिये को जानकारी अनुसार बिविन्न जिल्लामा गरिये को 21,695 PCR परिक्षण मा 8,002-277 जाना मा कोरोना पुष्टी भायको हो एंटिजेन बिदिबात गरिये को 3-92 परिक्षण मा 58 जाना मा पोजेटिव देखिये को था पच्छिल्लो 24 घंटा मा 6,005-43 जाना कोरोना संक्रमर मुक्त भायका शन 88,645 पुगे को शा मंत्रा लेले आजासम्मा देशबर शक्रिय संक्रमित 1,15,008 से बाउन नागे को जना आयको चा बने मृत्तक को कुल संख्या 5,008 से 47 पुगे को शा गयर सामसा साथ जाना मंत्री को नियुक्ती सर्वच्च अदालत ले बदर गरी दिये को शा प्रदान्या दिस चोलेंद्र समसेर जबरा को एकल जलासले सामसात पद खारेज भाय पची पनी मंत्री बने का साथ जाना एमाले नियुक्ती असंबई दानिक भाय को ठार गरे को हो अधिबक्ता कपिल देब ढकाल र बिराज थापाले दायर गरेको रीट माथी प्रारंबिक सुनवाई गर दै प्रदान्या दिस राणा को इजलासले नियुक्ती बदर को फईसला गरेको छा सर्बचको यो फईसला संगे ग्रिय मंत्री राम बहादुर थापा द्योग मंत्री लेकराज भट्ट उर्जा मंत्री टोप बहादुर रायमाजी शारी विकास मंत्री प्रभु सहा खाने पानी मंत्री मडी थापा श्रम मंत्री गवरी शंकर चौदरी र युबा तथा खेल शाम्षद नेता हरूलाई मंत्री मा नियुक्त गरेका थिये। शाम्षद नेता हरूलाई मंत्री मा नियुक्त गरेका थिये। शाम्षद नेता हरूलाई मंत्री मा नियुक्त गरेका थिये। तथा रोक्ताम रा नियुक्त गरेका थिये। शाम्षद नेता हरूलाई मंत्री मा नियुक्त गरेका थिये। कांग्रेश समसद्य दलले निर्बाचन आयोगमा आजा उजुरी दर्ता गरायको हो। निर्बाचन आयोगले निर्बाचन आचार समिता देजार बहतर को दफा पांच को घौ तीन र पांच र दफा छ विपरित कारिय गरने जो कोहिलाई कारबाई गरनुपरने माग कांग्रेश ले गरेको छा। कोबीद 19 संक्रमित को उपचार का लागी प्रयोग गरीने रेमदे सिबीर आउसदी नेपाल माने उत्पादन होने भायको छा। आउसदी ब्यवस्ता बिबागले रेमदे सिबीर उत्पादन गरने अनुमती दिये पसी नेपाल माने उत्पादन होने भायको हो। दिवाग का सुचना अधिकारी संतोस केसीली रेम्दे सिमीर उतपाधन गर्न का लागी बिर्गंज स्थित् निसनल हेल्थकीयर लाई अनुमती दियेकू जानकारी दिये अउशदी उत्पादनगर्ने कमपणी का सबी सम्रचना हेरे रा उत्पादनगर्न सकने भवयपसी मात्रे अनुमती दियेको जनाई येको छा चीन को तिबबत सरकारले नेपाल लाए अत्यावसेक स्वास्ते सामागरी सहयोग गरेको छा नेपालमा कोरोना संक्रमर तिब्र बने पसी तिबबत ले लिक्वीट अक्सिजन, सिलिंडर, कंस्पेटर लगायत स्वास्ते सामागरी सहयोग गरेको हो तिब्बत सरकार ले सयोग गरेको 30 मेट्रिक्टन लिक्विड अक्सिजन विहीबार लासा बात नेपाल प्रस्तान गरेको लासा इस्तेत नेपाली महाबारी जे दुताबास ले जना आयको छा उक्ता स्वास्त्य सयोग सुक्रबार राती सम्मा खाशा आयपुगने भायको छा तिब्बतले सयोग गरेको लिक्विड अक्सिजन बात 40 केजी छेमता का 6000 सिलिंडर भर्न सकीने छा अब देखी नेपाली नागरी खरूपनी चार्टर उडान बात बिदेश जाना पाउने भायकाशन परेट्रन मंत्री भानुभक्त डकाल को सिफारिस मां मुदबार बसेको मंत्री परिशत को बैठकले नेपाली लाइपनी चार्टर उडान मार पत विदेश जान अनुमती प्रदान गरने नेणाय गरेको हो नेपाली लाई पनी चार्टर उणान बाट बिदेश जान दिने र तेस्ता उणानला अनुमती दिने निर्णे भयको नागरीक उद्यान प्राधिकराण का प्रभगता राचकुमार स्थे ठ्रीले जानकारी दिये नेपालमा रहका बिदेसी लाइ फिरता लीना का लागी मात्र चार्टर उडरान अनुमति दिदे आयको थीयो वैसाक 23 गतेदे कि भारत वायक का देशमा नेपाली का लागी बिदेसदान बन्द गरी येको थीयो सब्सक्राइब isto नेपाल आयल निगमले पेटोलें पदार्थ को मुले प्रती लीटर 12 रुपया का दले ब्रिदी गर्यों। पछिले एक बर समा मात्रे दर्जन भंदा बड़ी पटक पटक पेटोल तथा डीजल को मुले समाय जन गर्यों। मुल्य बड़े वा घटियो भनेरा सबे काउंडर क्लोज भायपाची मात्रे जानकारी गर्यों। मुल्य बड़े को जानकारी गर्यों। राष्टिय योजना आयोक उपादक्षे मा पुनौ प्राध्हपक डाक्टर पुस्पराज करेल नियुक्त भायका शन। संबार वसेको मंत्री परिशत को बैठकले उपादक्षे करेल साइत सदस्यरू डाक्टर कृष्ण प्रशाद ओली डाक्टर उसा जा रमीन बहादुर साहिलाई आयोक गठनको आदेस बमजीम नियुक्त गरेको हो। पुन नियुक्ती पसी बीबार सिंह दर्बार मा प्रणान मंत्री अबम आयोक का अज्यक्ष्य क्येपी सर्मा ओली बाट सपत ग्रहन गरेकाशन। शपद ग्रहन पसी उपादक से कड़ेले राष्ट्य योजना आयोगमा दोसोटाइ स्मार्ट सिटी को बवबर्से योजना श्वीक्रीत गरने नेने को फाइल शदर गरी पद बार ग्रहन गरेकाशन। अमेरिका ले हिंसा अंतेगरी समस्या को सांतिपुन समाधान का लागी इज्राइल माथी को दबाब बड़ा आयको छा। महत्तोपुर्ण सयोगी राष्टा रहा दे आयको अमेरिका ले इज्राइल पालेस्टाइन हिंसा दोस्रो हप्ता मा जारी रहा दा तथा बालबाले का सईत शर्बसादरन को ज्यान गई रहा का बेला इज्राइली प्रधान मंत्री माथी दबाब बड़ा आयको हो। इज्राइल संगा पालेस्टाइनी हमास बिद्रोई बाटा हुना सकने चुनोवती मा आत्मा रक्षा को अधिकार रहे को बताऊं दे आयका अमेरिकी राष्ट्रपती जो वाईजन ले इज्राइली प्रधान मंत्री बेंजामिन नेता न्याहोलाई आक्रमर कौम गर्न भने अमी नेपाल समय समाचार को अन्ते मा आई पोगे का शाओं अन्ते मा प्रमुक समाचार पुनह एक पत्रक राष्ट्रिय सबा सदस्य मा नी बर्तमान ग्रिया मंत्री राम भाधुर थापा पराजिद एमालेको माधप पक्षेको समर्धन मा डाक्टर खेमलाल देपकोटा ब बनन सरकारला नेपाली कांग्रेश को आग रह सीसीमसी खारेजगर्न माववादी केंद्र को मात् कोरोना संक्रमीत को उपचार का लागी प्रयोग गरीने रेमडे सिवीर अउसदी अब नेपाल ने उत्पादन होनी अब देखी नेपाली नागरी पनी चार्टर उडान बाट बिदेश जाना पाउने रह इंगसा अंतेगरी समस्या को सांती पुन समाधान कोजन इजराल माथी अमेरिका को दबाब युगद बीराम का लागी भईरय को प्रयास भाड़ी न सकने चेतावनी हाउस्ता आजलाई नेपाल समय समासारेती ने वली पुनह उपस्तित वनेशाओं हमी सबईलाई विदादी नहोस नवस्ते